हलो दोस्तों वेलकम टू मैच चैनल दोस्तों आज हम बात करेंगे शुगर और मिश्री के बारे में शुगर क्या है शुगर एक तरह से स्लोप वाइट पॉईजन है और दोस्तों शुगर में कोई भी मात कोई भी विटामिन नहीं है सब का वहम है सब कहते कि शुगर में ज्यादा शुगर खाने वालों के चैनल के एक बिल्कुल अच्छी नहीं है एक्स्ट्रिम कोई भी चीज अच्छी नहीं मानी जाती है चीनी खाने वाले लोके लिए तो दांतों में भी दांतों के लिए अच्छी नहीं है और चीनी में बहुत सरा एसीड होता है जो हमारे शरीर को नुकसान पहुंच जाता है हैं और ज्यादा चीनी उत्पन होते हैं तो शुगर ज्यादा खाने उसी हमारी श्एय्ट और बिमारी रोग होता है जिस ज海 तो हमारे शरीर को दुर बनाता है औहना लॉज अब होता है और हमारे शरीर का आपना हम बहुंच हो जातें कर दोस्तों प्र merchant की बीमारियों का थे और दोस्तों से ज्यादा शुगर स्किन को भी प्रॉब्लम देता है हमारी ज्यादा शुगर खाने वालों को अर्थराइटिस कैंसर वाइरस काफी सारे बिमारियां होती है हमको है ना यह अन अदूद फल शाक शबजी इन सबी चीजों से हमको जो शुगर मिलते हैं वो हमारे पिपरमेंट की गोलियां यह वो बहुत एक्स्ट्रिम ने कभी कभी खाने में कोई हाम नहीं है हम बच्चों को उर्जा उनके शरीर को बल उर्जा देने के लिए हम है घर पर मिश्री मिश्री को जुदागी वाले देखो दोस्तों मैंने यहां पे पिक्चर डाली है बोल मे जी है हमको लेनी है दागे वाले असली मिश्री जो unrefined है और यह मिश्री पी ý रिफाइन कियो ही है शुगर जैसे बंती है सिर्फ शेप बढ़ा किया गया है नहीं तो जो मैंने पिक्चर में दिया है लेफ्ट साइड मिश्री दागे वाली हमको उसको तोड़ के पीस एश क बना कर पी सकते हैं, कहीं लोग रात को रात के दूट से लेकि सुबा चाय सिर्फ शुगर शुगर ही युश करते हैं, आप चाओ तो थोड़ी-थोड़े मिश्री होता है हमारे हational को बहुत नुकसान देता है जादा शुगर खौकने से nooksa का बीधिटीस होने का भी खत्रा रहता है और दोस्तों जितनी हम कम शुगर खा उतना ज्यादा बयुक्त है और आरिवेदिक बोला गया है कि जो दवाहियां आरिवेदिक के गरम होते हैं तो मिश्री की तासीर ठंडी होती है इसलिए मिश्री को मिक्स करके खाने को बोला जाता है और कहीं लोगों को लगता है कहीं लोग बोलते हैं नहीं हम आगर में शुगर है हम वुसी को मिक्स करके डालते हैं दोस्तों आपको वो नहीं आपको मिश्री ही डालना चाहिए क्योंकि उसमें भी एक लॉजिक है उसमें बैलेंस हो जाता है क्योंकि आर्वेदिक दवाय घरम है और मिश्री ठंडी है मिश्री इतनी शुद्ध है इसको तेवताओं को भी भोग लगाया जाता है मंदिरों में प्रशाद में यूज किया जाता है मिश्री से बहुत सारी चीजें बन सकती है गाजर का हल्वा गुलाब जामू रज गुले अपन हल्वा बन कोई भी आटे का हल्वा या मावा मिश्री मेवा जो भी पेड़े जो आपको ये बर्फियां जो भी बनाना है आप इससे बना सकते हैं मिश्री तो अज़र एक बार पीसकर कुटकी रख्यों आप शेक्स में या जूसेस में जिसमें भी जिससे सेट्रस जूसेस हम बनाते पैनापल औरेंज इसकभी कभी खटे निकलते हैं तो उसमें भी आप मिक्स कर सकते हो ये इवन मिश्री को हम लोग मिश्री के लिए बोल जालते हैं शुगर की बदले सबस्टिट्ट में आपको यही बताना चाहते हूं शुगर के सबस्टिट्ट आप मिश्री को यूज कर सकते हैं और आप अपने आपको स्वस्त रख सकते हैं और जिन लोगों को स्वस्त रहना है उनको शुगर बहुत-बहुत कम यूज करने साधान के आप बना सब्सक्राइए और बना सकते हैं ऋविए्न सुफ बीस ज्तों बहुत फ्रेशनर की आप यूख किया जाता है दोस्तों मिशरी में बहुत सारे गpsy है और बच्चे जब एक साल के होते तो जब उनको घाय का दूद उनके लिए शुरू किया जाते है तो बड़े यही कहते है कि मिश्री देना चाहिए और बच्चों को भी आपको बहुत कम कम लिमीटेड मिश्री देने कहीं कोई भी चीज एक्स्ट्रीम अच्छी नहीं है दो जोस्तो आप मिश्री से कोई फरक नहीं पड़ेगा आपकी टेस्स में बिलकूल शुगर की तरह आपको लगेगा इनफेक्ट आपको अच्छा ही लगेगा क्योंकि मिश्री भी मिठी है जोस्तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक को सब्सक्राइब कि अ लब से के लिए इजस्ट सो कर् pen